हाय एवरीवन, मैं हूँ स्वीटी और SWEETY Home Science में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं आपको बताने जा रही हूँ होममेड क्लीनर्स। बहुत ही आसानी से ये बनता है, तो चलिए शुरू करते हैं। जो मैं शेयर करने वाली हूँ वो है वुड क्लीनर। सबके घर में लकड़ी का फर्नीचर होता है और सबके यहाँ लकड़ी का सामान भी होता है, लेकिन कुछ दिनों के बाद हम देखते हैं मार्केट से ख़रीदने के बाद ये धीरे धीरे उसके अंदर एकदम चमक ख़त्म हो जाती है, तो वे भद्दे लगने लगते हैं। तो हम उसको किस तरीके से आसानी से घर में ही साफ़ कर सकते हैं, तो मैं आज जो आपको क्लीनर बता रही हूँ, आप इसे यूज करेंगे तो सभी चीज़ें लकड़ी की चमचमा उठेगी। इसके लिए मैंने लिया है दो चम्मच olive oil. Olive oil market में आसानी से मिल जाता है, तो आप ऑलिव ऑयल ले लीजिए और आप सिंपल ऑयल भी ले सकते हैं। एक चम्मच इसमें हम डाल देंगे वाइट विनेगर यानी सफ़ेद सिरका। इन दोनों को अच्छी तरीके से मिला देंगे और एक स्प्रे बोतल में भर करके रख लेंगे। और जब भी हमें फर्नीचर को क्लीन करना हो, हल्का सा स्प्रे करेंगे और कपड़े से वफ कर देंगे। रगड़ने से ही वो चमक जाएगा। आपको मैं दिखाती हूँ, ये है सोफा। मैं इस सोफे को वुड पॉलिश से बहुत आसानी से क्लीन कर सकती हूँ। इसके ऊपर हम पहले स्प्रे करेंगे, उसके बाद हम ब्रश लेंगे और ब्रश से इस तरीके से रफ कर देंगे। उसके बाद किसी भी कॉटन कपड़े या माइक्रोफाइबर कपड़े से आप इजली क्लीन कर सकते हैं। सोफे पर जितने स्टेन्स हैं वो इससे क्लीन हो जाते हैं और सोफे में बढ़िया साइन आ जाएगी। ये देखिए बिल्कुल चमक गई है सोफा, आप देख सकते हैं। अगर आपके घर विनियर के फर्नीचर हैं तो आप वुड पॉलिश से मत साफ कीजिएगा, सिर्फ ये सफ़ेद सिरका यानी वाइट विनेगर से साफ हो जाएगा और आपका विनियर चमचमा जाएगा। अगर आपके घर में विनियर का काम हो रहा है तो इजली आप विनेगर से इसे साफ कर सकते हैं और, और विनेगर से आप मिरर को भी क्लीन कर सकते हैं। आप देख सकते हैं कितना ये गंदा हो चुका है। विनेगर डालकर इसको रगड़ देंगे, बिल्कुल से साफ हो जाता है। सिंपल कपड़े पर आप विनेगर लगाकर अपने शीशे और विनियर को साफ कर सकते हैं। अब मैं आपको बताती हूँ कि आप बेड, वुडन बेड को किस तरीके से चमका सकते हैं। ये देखिए काफ़ी गंदे हो गए हैं, बच्चे हाथ लगा देते हैं और धूल मिट्टी जम जाती है। तो आप वुडन बेड की सफाई कैसे करेंगे, तो मैं आपको इस बेड की सफाई करके दिखाती हूँ। बिल्कुल हम इसको चमका लेंगे। ऑलिव ऑयल और वाइट विनेगर का जो हमने वुड पॉलिश बनाई थी उससे हम इसको चमकाएंगे। एक कॉटन कपड़े से इसको क्लीन करते जाएंगे, चाहे माइक्रोफाइबर ले लीजिए या कॉटन कपड़ा घर में ले लीजिए, आप इसे इजली पूरे बेड को क्लीन कर सकते हैं। हमें इसको हल्के हाथ से रब करते जाना है, इससे सारे स्टेन्स भी रिमूव हो जाएंगे। तो निशान पड़ जाते हैं, जो भद्दापन और धुंधला हो जाता है, wooden furniture या बेड उसमें हम चमक वापस ला सकते हैं। ये देखिए, आप देख सकते हैं बेड बिल्कुल वुड इसकी एकदम चमक गई है बहुत ही आसानी से। आप ये मत सोचिए कि इसमें ऑलिव ऑयल है तो ये धूल पकड़ेगा, ये बिल्कुल धूल नहीं पकड़ेगा क्योंकि इसमें विनेगर है। विनेगर डीग्रेजर होता है, वो ऑयल के साथ मिल करके पूरा क्लीन करता है, स्टेन्स और डस्ट को साइन देता है। इसकी वजह से धूल बिल्कुल भी उस पर नहीं जमती है। तो एक बार आप इस वुड पॉलिश को ज़रूर ट्राई करें। आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें, सब्सक्राइब ज़रूर करें, सभी के साथ शेयर करें। और मेरे चैनल को अगर आपने अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें। Thanks for watching Sweety home science. जय हिंद, जय भारत।